पूर्वांचल की धर्ती पर वर्षों तक अपने राजनेतिक रसूप के बल पर जिला पंचायत सदस्य के चुनाफ से राजनेतिक पारी की शुरुआत करने वाले स्वर्गिया उदेनाथ सिंग और चुलबुल वारणसी के जिला पंचायत अद्यक्ष थे 1995 में सर्थ पर्थम लखनव की रहा पकड़ी और भारी बहुमत से विदान परिशद में पहुचे थे लगातार दो बार विदानसभा परिशद के सदस से रहने के बाद स्वर्गिया चुलबुल सिंग ने अपने छोटे भाई अंडरवर्ट डॉन ब्रिजे शिंग की धरमपत अनुपूर्णा सिंग और पूनम को अपने राजनेतिक रसूप के बल पर निर्दलिय विदान परिशद में पहुचा आया था स्वर्गिया चुलबुल सिंग ने अपने जेष्ट पुत्र शुशील सिंग को लगातार तीन बार विदान सभा में पहुचाने में कामयाब चोटी बहु वर्तुमान में बलाक का मुख हैं और अपनी जिन्दगी के आकरी साल में स्वर्गिया चुलबुल सिंग ने अपने माफिया डॉन भाई ब्रिजे सिंग को विदान परिशद में भेजका पूरवांचल की राजनीति को गर्न कर दिया है ब्रिजे सिंग अखिल भारतिय प्रधान संगठंग के राष्टिय संदक्षक हैं जो इस समय सेंट्रल जेल वारणसी के निगरानी में ब्हु में अपने पैर का इलाज करा रही हैं आज पूरवांचल के एक राजनीतिक चानक के गिमित्यू होने से पूरा पूरवांचल शोक मगन है अखिल भारतिय प्रधान संगठंग परिवार स्वर्विय उद्यनात सिंग उस चुलबुल को शद्दा सुमन अर्पित करते हुए उनके आत्मा की शांती के लिए